इस विडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से लिग गई है। हम इस विडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। इनमें रक्त, मस्तिश्क, फेफडे, हड्यों, जोडों, मूत्रपत, पेट और आंतों के संक्रमन शामिल हैं। इसका उप्योग यौन संचारित रोगों के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। यह संक्रमन पैदा करने वाले बैक्टीरिया के विकास को रोकता है और संक्रमन को साफ करता है। यह इस दवा के उप्योग या पेट, आंत, यानि की आंत के संक्रमन के कारण होने वाले दस्त के इलाज के साथ साथ रोकने में भी मदद करता है। इसे डॉक्टर द्वारा निर्धारित समय तक लें और खुराक छोड़ने से बचें। यह सुनिश्चित करेगा कि सभी बैक्टीरिया मारे गए हैं और वे प्रतिरोधी नहीं बनते हैं। इस दवा को अपने चिकित सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधी में लें। दोक्सीकोन एलबी कैपसूल भूजन के साथ या बिना भूजन की ये इसे लिया जा सकता है। लिकिन बहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरियता के साथ लिया जाए। दोक्सीकोन एलबी कैपसूल दो दवाओं का एक मिश्रन है होक्सीसाइकलिन और लेक्टोबैसिलिस। दोक्सीसाइकलिन एक एंटीबाओटिक है जो बैक्टीरिया द्वारा महत्वपून कारियों को करने के लिए आवश्यक प्रोटीन के संचलेशन को रोक कर बैक्टीरिया के विकास को रोकता है। लेक्टोबैसिलिस एक जीवित सूक्षम जीव है जो आंत में अच्छे बैक्टीरिया के संतुलन को बहाल करता है जो एंटीबाओटिक के उप्योग से या आतों के संक्रमन के कारण परिशान हो सकते हैं। विडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये विडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टन on all नोटिफिकेशन प सेट करें। धन्यवाद।